जय श्री राम, जय जय श्री राम। प्राचीन पावन नगरी अयोध्या में प्रभु श्री राम की जन्मस्थली पर उनके भव्य दिव्य मंदिर का निर्माण देश के लिए एक ऐतिहासिक और गौरवशाली उपलब्धि है। यह नए कालचक्र के उद्भव के साथ भारत के लिए अगले एक हजार वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना का उद्घोष है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नेतृत्व में प्रभु रामलला की अलौकिक प्राण प्रतिष्ठा के सफलतम आयोजन हेतु भारतीय जनता पार्टी का यह महाअधिवेशन माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हार्दिक अभिनंदन करता है। श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का समारोह राष्ट्र उत्सव के रूप में मनाया गया, जो एक नए युग की शुरुआत बनकर उभरा है और राम मंदिर भारत की दृष्टि का, भारत के दर्शन का, भारत के दिग्दर्शन का मंदिर बन गया है। Shri Ram Mandir सही अर्थों में राष्ट्र चेतना का मंदिर बन गया है। भक्ति के रंग में रंगा हर गांव हर के फैल चुकी है और जय श्री राम की वाणी मधुर ध्वनि हम सब के बीच में सुनने को मिलती है। प्रभु श्री राम के दिव्य प्राण प्रतिष्ठा को देखकर हर भारतीय आह्लादित है। इस संस्कृति प्रधान देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक ऐतिहासिक क्षण को भव्यता प्रदान की और उत्सव का एक विराट वातावरण निर्मित कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी का यह संकल्प था कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण होना चाहिए। प्रभु श्री राम की कृपा से ऐतिहासिक मंदिर की भूमि पूजन और प्राण प्रतिष्ठा दोनों पवित्र कार्य का सौभाग्य माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों द्वारा हुआ है। 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के उपरांत माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने बिना देर किए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का गठन किया, जिसके परिणाम स्वरूप Shri Ram Mandir निर्माण का कार्य त्वरित गति से चला और महज चार साल के अंदर श्री राम लला के विग्रह का प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को संपन्न हुई।
22 जनवरी का दिन करोड़ों राम भक्तों की आकांक्षा व सिद्धि, भारत की आध्यात्मिक चेतना के पुनर्जागरण और महान भारत की यात्रा की शुरुआत का दिन है। प्रभु श्री राम के आशीर्वाद से 22 जनवरी का दिन सभी भारतीयों को दुनिया भर के में फैले हुए राम भक्तों के लिए एक पवित्र अवसर बन गया है। जिस कल्पना को अनेक पीढ़ियों ने सैकड़ों वर्षों तक संकल्प की तरह अपने हृदय में संजोए रखा था, उस संकल्प की सिद्धि ऐसे समय में हुई है जब प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में राष्ट्र विकसित भारत के लक्ष्यों की प्राप्ति करने की दिशा में अग्रसर है। अयोध्या का भव्य दिव्य राम मंदिर हर भारतीय की चेतना को अंकित हुआ है और सांस्कृतिक विरासत की समृद्धि का प्रतिबिंब बन गया है। गुलामी की मानसिकता से मुक्त होकर खड़े हो रहे राष्ट्र अतीत के हर अंश में से प्रेरणा लेते हुए ऐसे एक नव इतिहास का सृजन करता है। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत की सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित और संवर्धित करने में हमारी सरकार ने अभूतपूर्व तथा उल्लेखनीय सफलता प्राप्त की है। बीते 10 वर्षों में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई में भारत की आध्यात्मिक विरासत को देश की एकता के साथ जोड़ने का कार्य किया है। धर्म के प्रति अटूट प्रतिबद्धता के जरिए से उन्होंने कई ऐसे कार्यक्रम शुरू किए जो भारत को उज्जवल भविष्य की ओर ले जा रहे हैं। गौरतलब है कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति के कण-कण में प्रभु श्री राम, माता सीता, रामायण रचे बसे हैं। हमारे लोकतांत्रिक मूल्य और सभी के लिए न्याय को समर्पित हमारा संविधान राम राज्य के आदर्शों से प्रेरित रहा है। भारत के संविधान की मूल प्रति में भी मौलिक अधिकारों के खंड पर भगवान श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण जी का विजय पश्चात अयोध्या लौटने के बाद का चित्र बना हुआ है। वह इस बात का प्रमाण है कि मौलिक अधिकारों के प्रेरणा स्रोत भगवान श्री राम ही हैं। राम राज्य के आदर्श पूज्य बापू के हृदय में भी बसा हुआ था। महात्मा गांधी कहते थे कि राम राज्य का विचार ही सच्चे लोकतंत्र का विचार है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रभु श्री राम के आदर्शों पर चलते हुए देश में सुशासन को स्थापित कर राम राज्य की भावना को सच्चे अर्थों में चरितार्थ किया है।
विकसित भारत के निर्माण में जिन संकल्पों को हमने आत्मसात किया है, उसकी पूर्ति भी प्रभु श्री राम का मंदिर एक निर्णायक भूमिका का निर्वहन करेगा। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी भगवान श्री राम से जुड़े इस पावन अवसर पर पूरे देश को एक सूत्र में पिरोने में अतुल्य भूमिका निभाई है। उन्होंने श्री राम लला के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान के लिए पूरे समर्पित भाव से कठिन यम नियमों का पालन किया है। इस दौरान वे नासिक के लेपाक्षी और त्रिप्रयार से लेकर रामेश्वरम तक प्रभु श्री राम से जुड़े महत्वपूर्ण तीर्थ स्थानों पर भी गए और राष्ट्रीय एकता का संदेश दिया। इस यात्रा से एक अद्भुत आध्यात्मिक चेतना की जागृति समग्र जनमानस में हुई है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस अनुष्ठान में शामिल होने की इसकी गरिमा व पवित्रता पर विशेष ध्यान रखा है। ऐसे इस ऐतिहासिक अद्भुत संकल्प की सिद्धि माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने के प्रयासों से उनकी तपस्या के लिए यह महाअधिवेशन प्रधानमंत्री जी को साधुवाद देता है और साधुवाद करता है। आज देश हर्षित है, राममय है, राम की ऊर्जा है, राम का तेज है, देश के मन मंदिर में विराजित हो गया है। राम मंदिर के लिए चले आंदोलन में अर्पण, तर्पण, संघर्ष, बलिदान तथा संकल्प और सिद्धि का समावेश है। अतएव यह महाधिवेशन पूरी एकता, श्रद्धा और भक्तिभाव से इस अवसर पर देशवासियों के उल्लास और उमंग में शामिल है। साथ ही इस प्रस्ताव के जरिए से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के को अभिनंदन करता है और उनका सराहना करता है। देश की देश की विकास यात्रा में यह एक अविस्मरणीय क्षण है जो भारत के लिए सामाजिक, सांस्कृतिक, ऐतिहासिक रूप से अत्यंत महत्वपूर्ण है। निसंदेह Shri Ram Mandir का निर्माण का अनुष्ठान इसलिए भी संपन्न हो सका क्योंकि इस अनुष्ठान के कारक प्रधानमंत्री श्री राम की कृपा है। आज़ादी के अमृतकाल में दृढ़ संकल्प, शक्ति से परिपूर्ण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश को नई ऊंचाइयों तक ले जा रहे हैं। भगवान श्री राम ने अपने वचन में, अपने विचारों में जिन मूल्यों को गढ़ा है, वही सबका साथ सबका विकास की प्रेरणा और वही सबका विकास सबका प्रयास उसका आधार है। प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत की एकता और एकजुटता को जन भागीदारी की शक्ति मिली है। उन्होंने अपनी नीतियों और नेतृत्व से राष्ट्र का मनोबल ऊंचा किया है। इस हेतु प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हार्दिक अभिनंदन है। बीते दस वर्षों में भारतीय सांस्कृतिक, आध्यात्मिक और ऐतिहासिक गौरव पुनर्स्थापित हुआ है। महाअधिवेशन विरासत और विकास का साझा ताकत को और अपने दृढ़ संकल्प के प्रयासों के माध्यम से इस नए भारत की पहचान बनाने वाले माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का अभिनंदन करता है और संपूर्ण भारत को राममय बनाने के लिए प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करता है। अयोध्या में जन जन की भावनाओं के प्रतीक बने प्रभु श्री राम के भव्य मंदिर से जुड़े इस प्रस्ताव को पारित करते हुए हम सभी अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत सर्वस्पर्शी, समावेशी, सामाजिक न्याय दिलाने वाला और विकास के लक्ष्य को राम राज्य की भावना से पूर्ण कर रहा है, ऐसा हम सब मानते हैं। इस प्रस्ताव, यह वक्तव्य हम सब लोग करतल ध्वनि के द्वारा इसको हम समर्पित कर, समर्थन करें। जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।